Hello guys, it's me SOURAV MANNA, welcome back to my channel. So finally BTech first year वालों के लिए सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है ना। तो इस नोटिफिकेशन में क्या क्या बोला गया है सारा कुछ चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ और गुड न्यूज़ भी देने वाला हूँ इस नोटिफिकेशन में। कुछ नया अपडेट भी आया है इस नोटिफिकेशन में, ठीक है। तो ये तो पूरा हिंदी में लिखा हुआ तो आपको तो समझ में आएगा नहीं, इसलिए मैं थोड़ा ईजी वे में बता देता हूँ ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस नोटिफिकेशन में पैरा पहले पैराग्राफ में लिखा हुआ जो फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग हो जाने के बाद जो सीट जो बच जाएगा बच गया है उसके regarding second round of counselling करवाया जा रहा है, ठीक है। सेकेंड पॉइंट में लिखा हुआ है कि जो नया स्टूडेंट न्यू, अब गुड न्यूज़ ये है कि जो नया स्टूडेंट जो अप्लाई करना चाहते हैं इस काउंसलिंग में वो लोग भी कर सकता है, वो लोग फॉर्म फिलअप कर सकता है। जैसे आप लोग फॉर्म फिलअप किया था काउंसलिंग से पहले, याद होगा सबको, है ना। तो नया स्टूडेंट्स के लिए फिर से अप्लाई करने के लिए मौका मिल रहा है। तो न्यू स्टूडेंट्स जो लोग अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई कर सकते हैं, है ना। फॉर्म फिलअप भी चालू होने वाला है, कब से चालू होगा मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और मैंने फॉर्म फिलअप से रिगार्डिंग मैंने वीडियो बना चुका है, कैसे फॉर्म फिलअप करना, कैसा प्रोसेस है, मैं आई बटन में दे दूंगा, आप जाके देख सकते हैं, ठीक है। वो वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा, देखने के बाद ही आपको पता चलेगा कैसे आपको फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। तो सेकेंड पैराग्राफ में यही लिखा हुआ है कि जो स्टूडेंट मतलब जो न्यू स्टूडेंट है वो लोग फिर से फॉर्म फिलअप कर सकता है, ठीक है। अब तो न्यू स्टूडेंट वालों तो ठीक है, अब जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट जिनका मेरिट लिस्ट में नाम आ चुका था फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में, अब वो लोग भी क्वेश्चन करेंगे सर क्या मुझे भी ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिर से भरना होगा? तो जी नहीं, आप लोगों को फिर से फॉर्म फिलअप करने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोगों का जो है वही रहेगा, ठीक है। क्योंकि थर्ड पॉइंट में लिख दिया है सीधा सीधी कि दिनांक 14/11/2021 में जो मेधा सूची, जो मेरिट लिस्ट जारी किया गया था जिसका नाम है उसमें, वो लोग को फिर से भरने का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जो है वही रहेगा, ओके। आप लोगों को सिर्फ चॉइस फिलिंग करना है और जो न्यू स्टूडेंट है वो लोग फॉर्म फिलअप करके चॉइस फिलिंग कर सकता है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट में लिखा हुआ है प्रथम ऑनलाइन साक्षात्कार से आवंटित, अनावंटित एवं संस्थान में नामांकित, अनामांकित सभी अभ्यर्थी इस साक्षात्कार के लिए योग्य है, ठीक है। तो इस फोर्थ पॉइंट में लिखा है कि जो फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में जिसको सीट अलॉटमेंट मिला है, जिसको सीट अलॉटमेंट नहीं मिला है, जो एडमिशन लिया है, जो एडमिशन नहीं लिया है, वो लोग सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो इस फोर्थ पॉइंट में यहाँ सीधा सीधी बोल दिया है। फिफ्थ पॉइंट में लिखा है कि जो स्टूडेंट जिनको फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में कॉलेज मिल गया था बट उनको मनपसंद कॉलेज या तो मनपसंद ब्रांच नहीं मिला, अब वो चाह रहे सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग में अप्लाई करने के लिए, जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट जिनका मेरिट लिस्ट में नाम आया था, है ना, वो चाह रहे सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए, तो उनको मैं बता देता हूँ जो कॉलेज जो ब्रांच आपको चाहिए वही चॉइस फिलिंग कीजिएगा, ठीक है।
वही चॉइस फिलिंग कीजिएगा, क्योंकि अब उल्टा सीधा चॉइस फिलिंग करने से तो नहीं होगा ना। फिर आप सोचोगे, फिर आप बोलोगे कि सर मुझे मनपसंद कॉलेज नहीं मिला, मनपसंद ब्रांच नहीं मिला। तो इसलिए जो कॉलेज आप चाहते हैं, जो ब्रांच आप चाहते हैं, वही चॉइस फिलिंग कीजिएगा, ताकि आपको सेकेंड राउंड में आपको मनपसंद कॉलेज या तो मनपसंद ब्रांच मिल जाए, है ना। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करेंगे, उल्टा सीधे भर देंगे, भरने के बाद फिर बोलेंगे सर मुझे सेकंड राउंड में भी मनपसंद कॉलेज या तो मनपसंद ब्रांच नहीं मिला है, तो क्या सर मैं फर्स्ट राउंड वाला में चल जाऊँ। तो इस नोटिफिकेशन में सीधा सीधी बोल दिया गया, अगर आपको सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग में अगर आपको कॉलेज मिल जाता है या तो कॉलेज या तो कोई ब्रांच मिल जाता है, अगर आपको पसंद भी ना आए तो आपको फिर भी वही कॉलेज वही एडमिशन में एडमिशन मतलब वही ब्रांच में आपको एडमिशन लेना ही पड़ेगा, और फर्स्ट राउंड वाला जो सीट रहा जो नाम था वो कट जाएगा, ठीक है। तो ये सोच समझ के ज़रूर चॉइस फिलिंग कीजिएगा, ठीक है। और अगर आपको सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग के बाद भी अगर कोई भी सीट अगर नहीं मिलता है तो फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज मिला था वहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब बात करते हैं इसमें जो ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे, जो फॉर्म का जो डेट है, फॉर्म कब से कब तक भरना है वो मैं आपको बता दूँ। तीन दिन का टाइम दिया हुआ है, अठारह से लेकर बीस तक लास्ट डेट, ठीक है, फॉर्म फिलअप करने का न्यू स्टूडेंट के लिए, ठीक है। फिर इसके बाद आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट करने के लिए बोला जाएगा फॉर रजिस्टर्ड कैंडिडेट, ठीक है। मतलब इक्कीस और बाईस तारीख, मतलब दो दिन का टाइम मिलेगा, आप एडिट वगैरह कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, आप लोग को स्टेट मेरिट लिस्ट आएगा जो कि प्रोविजनल रहेगा, ना कि फाइनल, ठीक है। वो प्रोविजनल रहेगा, जिसमें से उसमें आ, साथ ही साथ उसमें रिमार्क्स भी रहेगा कि अगर आपका कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह में अगर कुछ डाउट है, कुछ करेक्शन करवाना चाहते हैं तो आपको करेक्शन करने का मौका मिलेगा, ठीक है। करेक्शन करने का मौका कब मिलेगा, वो छब्बीस तारीख तक, ठीक है, छः शाम छः बजे तक। ध्यान से सुनिए, छब्बीस बारह दो हज़ार इक्कीस शाम छः बजे तक आप अपना ऑब्जेक्शंस लगवा सकते हैं, है ना। और अगर कुछ भी अगर रिमार्क्स में अगर कुछ मेंशन रहा कि हाँ ये डॉक्यूमेंट्स में मिसिंग है, वो डॉक्यूमेंट्स में मिसिंग है मिसिंग है तो आपको मेल के जरिए JCECE बोर्ड को मेल करके आपको वो सब डॉक्यूमेंट्स को कंप्लीट करना होगा, ठीक है। उसके बाद ही आप लोग का फिर से फाइनल स्टेट मेरिट लिस्ट आएगा जो कि सत्ताईस तारीख को, ठीक है, सत्ताईस तारीख को जारी किया जाएगा। अब बात करते हैं सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग कब होगा। सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग और चॉइस फिलिंग का जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो उनतीस तारीख से होगा, ठीक है। लास्ट डेट है दो तारीख, मतलब दो एक दो हज़ार बाईस, ठीक है। न्यू ईयर के बाद जो है वो लास्ट डेट रहेगा, ठीक है। सेकेंड राउंड सब के लिए एप्लीकेबल है, जो न्यू स्टूडेंट है वो भी अप्लाई करेंगे, जो एग्जिस्टिंग स्टूडेंट है वो भी अप्लाई करेंगे, ठीक है। उसके बाद है आप लोग का जो प्रोविजनल सीट अलॉटमेंट लेटर जो जारी किया जाएगा वो है आपका सात तारीख, सात जनवरी से लेके पंद्रह जनवरी तक। उसी डेट में आपको अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है, करने के बाद आपको कॉलेज जाकर एडमिशन ले लेना होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता है आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका है। तो वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.